बाद मान लो कि तुम पुट करते हो n equal to four तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सी फोर और फोर टू जा एट प्लस टू ये कितना आ जाएगा टेन तो मिथेन इथेन प्रोपेन और यहाँ पे क्या आ जाएगा ब्यूटेन तो याद रखना, अगर यहाँ पे ए एन ई लिखा हुआ है मतलब ये अल्केन है, और अल्केन का एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या होता है? C N H two N plus two क्या फॉर्मूला है? C N H two N plus two एक बार लिख लो अपनी कॉपी में। तो एन इक्वल टू वन एक कार्बन है तो मिथ आगे क्या लगाना है? एन क्योंकि ये अल्केन है। तो अल्केन में आपकी जो सफिक्स होती है, वो क्या होती है? अल्केन में आप खत्म किससे करते हो? एन से ए एन ई से। एन इक्वल टू टू लगाओगे तो ethane N equal to three लगाओगे तो propane N equal to four लगाओगे तो ब्यूटेन तो आप मुझे बताओ कि हेप्टेन का फॉर्मूला क्या होगा? H E P T A N E अगर मैं N equal to seven put करता हूँ, सोचो क्या होगा?
C seven H sixteen.
हाँ तुम बोलो मत, लेकिन कॉपी में लिखो, सोचो क्या आएगा हेप्टेन का formula N equal to seven तो C seven H seven two जा फोर्टीन प्लस टू सिक्सटीन तो ये किसका फॉर्मूला है? सी सेवन एच सिक्सटीन तो ये आपका किसका फॉर्मूला आ गया? हेप्टेन का। याद रखना, अल्केन का जो एम्पिरिकल फॉर्मूला है वो क्या है? तो अल्केन करके नीचे लिख लो C N H two N plus two और ये पाँच एग्ज़ाम्पल लिख लो और याद रखना, यहाँ पे लिख लेना। एंड्स विथ किससे एंड करते हैं ये? एन से ए एन ई से। तो अल्केन का एंड किससे होता है? ए एन ई से। इसका जो बेसिक फॉर्मूला है वो क्या है? C N H two N plus two तो methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane, decane, ऐसे चलता है ये। तो इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या है? याद रखना, इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला है C N H two N plus two तो ये आपका अल्केन है, फ़र्स्ट Homologous Series. ठीक है, अब किसी को इसमें कोई डाउट है तो पूछ सकते हो, वरना मुझे तुम्हें एक चीज बतानी है इसमें इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो अभी। देखो एक चीज ध्यान से देखना, आपका जो सी एच फोर है और आपका जो सी टू एच सिक्स है, इनके बीच में कितने का डिफरेंस है? सी एच टू का डिफरेंस है, क्योंकि इससे आगे एक कार्बन ज्यादा है, दो हाइड्रोजन ज्यादा है। उसी तरीके से तुम सी टू एच सिक्स और सी थ्री एच एट देखो, इनके बीच का भी कितना डिफरेंस है? सी एच टू फिर तुम सी थ्री एच एट और सी फोर एच टेन देखो, इनके बीच का भी कितना डिफरेंस है? सी एच टू तो इसलिए इसको Homologous Series बोलते हैं। सीरीज वर्ड क्यों यूज करते हैं? क्योंकि हर दो कंपाउंड के बीच में सीक्वेंस से चलो तो कितने का गैप है सी एच टू का। तो लिखो अपनी कॉपी में, तो लिखो अपनी कॉपी में।
सर होमोलॉगस का क्या मतलब होता है?
होमोलोगस का मतलब है कि तेरा जो डिफरेंस है ना हर दो के बीच में, वो कांस्टेंट चल रहा है।
जैसे अगर मैं पूछूँ कि एन इक्वल टू फाइव के लिए क्या फॉर्मूला होगा तो इसमें सी एच टू ऐड कर दे।
C five H twelve.
H twelve तो सीरीज़ वर्ड का मतलब होता है कि सीरीज़ का मतलब क्या है कि एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, चौथे के बाद पांचवा। होमोलोगस का मतलब क्या है कि इनके बीच का जो डिफरेंस है वो सब जगह सेम है। तो लिखो अपनी कॉपी में the series is called as homologous series because the series is called as homologous series because the difference in consecutive compound is CH2 consecutive मतलब एक के बाद एक। CH2 हो तो आप ऐसे लिखना, एक डैश बनाना और लिखना CH2 ठीक है? तो अब मैं आ रहा हूँ, अल्केन हो गया, अब मैं आ रहा हूँ अल्कीन पे। ये लिख लिया आपने? जान भी आपने अभी ज्वाइन किया है, देख अल्केन क्या होता है? अल्केन का जो एम्पिरिकल फार्मूला होता है वो होता है C N H two N plus two तो N equal to one put करेगी तो मीथेन मिलेगा टू पुट करेगी तो इथेन मिलेगा थ्री पुट करेगी तो प्रोपेन मिलेगा। अगर तुम्हें ये भी नहीं पता हो तो इसको देखो, एक कार्बन मिथ, दो कार्बन इथ, तीन कार्बन प्रॉप, चार कार्बन ब्यूट, पाँच कार्बन पेंट, छह कार्बन हेक्स, सात कार्बन हेप्ट, आठ कार्बन ऑक्ट, अगला नॉन आता है, फिर डेक आता है, नॉन डेकेन, है ना। पर एनीवेज अपन आठ तक ही पढ़ते हैं। तो अब तुम सुना, ये तुम्हें अगर नहीं पता हो तो मैं तुम्हें भेज दूँगा, लिख लेना, तुम्हारी बुक में भी है, नहीं तो अब मैं अल्कीन पे आ रहा हूँ, तुम्हें समझ में आ जाएगा। देखो अब अपन बातें अल्कीन्स पे। अब अल्कीन की एक बहुत खास बात है कि अल्कीन के अंदर होता है आपका डबल बॉन्ड। अल्कीन के अंदर डबल बॉन्ड या फिर साइक्लिक कंपाउंड भी हो सकता है। जनरली डबल बॉन्ड होता है। और इसका जो एम्पिरिकल फॉर्मूला है वो है C N H two N, है ना। और ये किससे खत्म होता है? Ends with ene, E N E. जैसे मान लो, देखो आप है ना डबल बॉन्ड बनाना है तो डबल बॉन्ड यार आपका एक कार्बन तो बना नहीं सकता, तो कम से कम दो कार्बन तो चाहिए। तो अल्कीन आपके मिथेन से चालू नहीं होते, इथेन से चालू होते हैं। तो मान लो कि दो कार्बन है, सी टू, फॉर्मूला क्या है? C N H two N, तो एन की जगह टू पुट करो और यहाँ पे टू टू जा क्या हो जाएगा फोर, तो सी टू एच फोर, दो कार्बन है तो ये क्या हो गया? ये हो गया आपका इथीन। उसी तरीके से अगर N equal to three put करोगे तो वो क्या हो जाएगा? प्रोपीन। वो क्या हो जाएगा तुम्हारा? प्रोपीन। और प्रोपीन का फॉर्मूला क्या होगा? सी थ्री एच सिक्स। उसी तरीके से एन फोर पुट करोगे तो सी फोर एच एट, क्योंकि C N H two N, तो ये क्या हो जाएगा? ब्यूटीन। ठीक है, उसी तरीके से आप एक काम करो, मुझे ऑक्टेन का फॉर्मूला लिख के बताओ, ऑक्टीन का। ऑक्टीन जिसमें आपके कितने कार्बन एटम होते हैं? आठ कार्बन एटम। चेक करो उसका फॉर्मूला, बोलना नहीं है, अपनी कॉपी में लिखो। चेक करो ऑक्टीन का क्या फॉर्मूला आएगा।
चेक करो। ऑक्टीन मतलब सी एट एच सिक्सटीन क्योंकि फॉर्मूला क्या है? C N H two N तो जितने कार्बन एटम है हाइड्रोजन एटम उससे डबल है। है ना? C N H two N तो ये आ गया ऑक्टीन का। जैसे अगर मैं पूछूँ कि बताओ पेंटीन का कितना होगा? पेंटीन का। तो पेंटीन मतलब एन इक्वल टू फाइव तो सी फाइव एच टेन तो मिथेन इथे मिथीन मिथीन तो होता ही नहीं अल्कीन में। Ethene propene butene pentene hexene heptene octene nonene decene. तो इस तरीके से आएगा। कोई डाउट है इसमें तो पूछो। तो अल्कीन में आपका डबल बॉन्ड होता है, साइक्लिक कंपाउंड भी हो सकता है। इसका फॉर्मूला क्या है? C N H two N और ये एंड किससे करता है? ईन से ई एन ई से। लिख लो अपनी कॉपी में।
सर सब में डिफरेंस एक ही होगा।
सब में, यहाँ पे भी देख, यहाँ पे भी सी एच टू ही होगा, देख। C two H four C three H six देख कितने का डिफरेंस है सी एच टू का।
yes
यहाँ पे भी कितना है सी एच टू का। तो ये भी कौन सी सीरीज़ है? Homologous series
sir मतलब सी एच टू का डिफरेंस हुआ तो ही होमोलोगस है ना?
तो होमोलोगस है। वरना अगर सी एच टू का नहीं है, किसी और तो उसको होमोलोगस नहीं बोलेंगे। ठीक है? और अगर इसमें डबल बॉन्ड है तो ये कौन सा कंपाउंड है लिख लो अपनी कॉपी में। ये एक अनसेचुरेटेड कंपाउंड है। अनसेचुरेटेड लिख लो। ठीक है? तो अब तुम ध्यान से सुनना। एक क्वेश्चन मैं कराऊँगा, एक क्वेश्चन तुम्हें करना है। ठीक है? मान लो तुम्हारे एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ जाता है तो कैसे करना है? अब तुम ध्यान से सुनना। क्योंकि Homologous Series अपने कोर्स में है नॉमेनक्लेचर पे इतना ध्यान तुम्हें नहीं देना है। नॉमेनक्लेचर मतलब नाम पे, है ना? सिंपल तुम्हें नाम पता है, तुम कर सकते हो।
वो आईयूपीएसी नेम वाला सर।
जैसे हाँ लिख लो लिख लो।
यस सर हो गया।
ओके, आप सुनो। एक क्वेश्चन मैं कर रहा हूँ, अगला तुम्हें करना है। तो क्वेश्चन है ये draw two isomers draw two isomers of butene तो आपको ब्यूटीन के दो आइसोमर बनाने हैं। देखो ब्यूटीन लिखा हुआ है मतलब इसमें डबल बॉन्ड है। तो ब्यूटीन क्या होता है? देखो ब्यूटीन कितना होता है? Methane, ethane, meth, eth, prop, but. मतलब इसमें कितने? चार कार्बन है। तो सी फोर एच एट हो जाएगा। तो आपके इसके दो आइसोमर बनाने हैं। देखो एक बार तो अपन क्या करते हैं, चारों कार्बन को ज्वाइन कर दो, एक डबल बॉन्ड यहाँ लगा दो। तो पहले कार्बन के दो बॉन्ड तो हो गए, दो हाइड्रोजन इसको दे दो। इस दूसरे कार्बन के तीन बॉन्ड हो गए, देखो दो कार्बन के साथ एक इधर, तो इसको एक हाइड्रोजन दे दो। इसको दो देने ही पड़ेंगे और लास्ट वाले को तीन देने पड़ेंगे, क्योंकि हर कार्बन के पास चार बॉन्ड होने चाहिए। गिनो कितने हैं? हाइड्रोजन एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, आठ हो गए। और एक और आइसोमर कैसे बनाएँगे? आप इस डबल बॉन्ड को बीच में ले आओ, यहाँ पे ले आओ। तो ये हो गया। अब भी कंप्लीट करो। एक एच यहाँ पे, एक एच यहाँ पे, एक एच यहाँ पे। तीन तो पहले से एक एच इसको दे दो, तीन इसके पहले से एक एच इसको दे दो, और इसका एक ही है, तीन एच दे दो। तो ये बन गए आपके दो आइसोमर। आइसोमर क्या होते हैं? Different structure but same chemical formula. तो इस तरीके से ब्यूटीन के मैंने दो आइसोमर बना दिए। किसी को इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो।
सर इसमें साइक्लिक वाला कैसे बनेगा सर?
साइक्लिक वाला?
इसमें भी डबल
हाँ एक सेकंड साइक्लिक में तो देख ऐसे लगा दे। तो साइक्लिक में देखो डबल बॉन्ड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर तू साइकिल बनाएगा ना तो डबल बॉन्ड तेरा
सर तो इसको ब्यूटीन कहेंगे कि साइक्लोब्यूटेन?
इसको तो साइक्लोब्यूटेन भी बोल सकता है। देख फॉर्मूला अगर खाली फॉर्मूला है तो तो इसको ब्यूटीन भी बोल सकते हैं, लेकिन अगर एग्ज़ाम में स्ट्रक्चर आ गया तो एग्ज़ाम में अगर ये स्ट्रक्चर आ गया तो इस स्ट्रक्चर में क्या तुम्हें कोई डबल बॉन्ड दिख रहा है? नहीं। तो फिर आप इसको साइक्लोब्यूटेन भी बोल सकते हो। इस इस टॉपिक में मैं लास्ट पे आने वाला था मतलब ये खत्म करने के बाद आने वाला था, है ना?
लो ब्यूटेन
साइक्लोब्यूटेन बोलेंगे फिर। फिर यहाँ पे ईन मत लिख देना, क्योंकि डबल बॉन्ड तो नहीं है, साइकिल है इसलिए मैंने बोला साइक्लोब्यूटेन। तो देखो इसमें हर कार्बन को सिर्फ़ दो हाइड्रोजन की ज़रूरत है, क्योंकि दो बॉन्ड तो वो पहले से बना चुका है। तो ये हो गया तुम्हारा सी फोर एच एट तो तीन आइसोमर बन गए देखो इसके। ठीक है, मैं एक टॉपिक और कराता हूँ, फिर अगला वाला तुम करना क्वेश्चन, ठीक है? तो तीसरा लिखो, तीसरा Homologous Series लिखो आप, अल्काइंस। याद रखना इसका जो एम्पिरिकल फार्मूला होता है वो होता है C N H two N minus two, इसका होता है C N H two N minus two. ये भी एक अनसेचुरेटेड कंपाउंड है, इसमें ट्रिपल बॉन्ड होना जरूरी है। तो अल्काइन बोलना है तो मिनिमम एक ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए, एक ट्रिपल बॉन्ड होना जरूरी है। इसका फॉर्मूला क्या है? C N H two N minus two. ये सबसे पहला इथाइन, तो ये किससे खत्म होता है? वाई एन ई से, ends with yne, Y N E. तो इथाइन, इथ मतलब दो कार्बन है, तो दोनों के बीच में अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो आप खुद सोचो, इसको एक हाइड्रोजन की जरूरत है, इसको एक, तो इथाइन का फॉर्मूला क्या आएगा देखो, एन
सर इसमें ट्रिपल बॉन्ड है इसलिए अनसैचुरेटेड है ना?
हाँ हाँ double triple unsaturated, N equal to two put करो तो एच कितना आएगा देखो, सी टू और एच के आगे कितना आएगा देखो, एन की जगह टू पुट करो यहाँ पे, टू टू जा फोर, फोर माइनस टू कितना बचा सी टू एच टू, तो ये आ गया इथाइन का। फिर आप बनाओ प्रोपाइन का, तो प्रोपाइन का क्या आएगा ध्यान से देखो, प्रोपाइन मतलब कितने कार्बन एटम हो गए तीन, तो C three H three two जा सिक्स माइनस टू, तो ये कितना आ जाएगा सी थ्री एच फोर। उसी तरीके से ब्यूटाइन का बनाओ, तो ब्यूटाइन में n equal to four put करेंगे। तो सी फोर और ये कितना आ जाएगा चेक करो। फोर टू जा ये आ जाएगा H six C four H six ये आ गया ब्यूटाइन। तो इस तरीके से बनाते हैं। जैसे मान लो मैं तुम्हें पूछूँ कि बताओ, आप मुझे बताओ हेक्साइन का फॉर्मूला क्या होगा? हेक्साइन हेक्साइन मतलब n equal to six check करो। सी सिक्स आ जाएगा और सिक्स टू जा ट्वेल्व माइनस टू तो ये आ जाएगा एच टेन ये आ गया। तो इथाइन अल्काइन में क्या होता है? एंड करता है वाई एन ई पे। ट्रिपल बॉन्ड होना ज़रूरी है। ये भी आपका अनसेचुरेटेड है। इसका एम्पिरिकल फार्मूला क्या होता है ये? C N H two N minus two लिख लो अपनी कॉपी में। लिख लो। और अब एक क्वेश्चन तुम्हें करना है। अब एक क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व करना है। इसको लिख लो।
सर
हाँ पूछो।
सर कल उसके डाउट्स ले लोगे क्या सर मैग्नेटिज्म के?
हाँ यार, अब बस ये लास्ट टॉपिक ही तो है, फिर तो अपन वैसे भी रिवीजन ही करेंगे। ये आज आज शायद नहीं हो पाएगा। आ, एक क्लास
सर उसमें एक आध एनसीईआरटी क्वेश्चन में स्कूल में करवा रहे थे डाउट
हाँ ले लूँगा ना ले रहे हैं। ठीक है, लिख लो इसको अपनी कॉपी में। अच्छा एक चीज़ याद रखना, दिव्यांश और तुम लोग सब एक चीज़ याद रखना कि याद है अपन ने लास्ट स्लाइड में एक वो बनाया था, ये लिख लो एक बार, फिर वापस मैं लास्ट स्लाइड पे आता हूँ एक बार। लिख लिया? अच्छा लास्ट स्लाइड में आओ, देखो। तो ये आपका अनसेचुरेटेड है, ये आपका अनसेचुरेटेड है, लेकिन जो साइक्लोब्यूटेन है, देखो इसमें कोई भी डबल ट्रिपल बॉन्ड नहीं है तो ये आपका सैचुरेटेड होगा। तो अनसेचुरेटेड के लिए डबल और ट्रिपल बॉन्ड होना ज़रूरी है, इस बात को तुम याद रखना, है ना? ओके, ये तुमने लिख लिया, अल्काइन का formula C N H two N minus two. तो एक क्वेश्चन तुम सॉल्व करो, क्वेश्चन है ये, draw three isomers, draw three isomers of pentyne. तो आपको पेंटाइन के तीन आइसोमर ड्रॉ करने हैं। तो सबसे पहले अगर एग्जाम में पेंटाइन आता है तो सबसे पहले पेंटाइन का फॉर्मूला पुट करो। पेंट मतलब पाँच कार्बन है, वाई एन ई मतलब C N H two N minus two, तो C five H two five या टेन माइनस टू कितना बचेगा, eight, C five H eight.
eight
तो देखो एक तो आप सबसे पहले पाँचों कार्बन लगा लो, तो एक बार तो आप ट्रिपल बॉन्ड यहाँ लगा लो, तो एक आइसोमर तो ये बन गया। एक बार आप काम करो वापस कार्बन बनाओ, एक बार ट्रिपल बॉन्ड यहाँ लगा लो, ये आपका दूसरा आइसोमर बन गया, ठीक है। एक बार यहाँ लगा लो और तीसरा आप एक साइकिल बना लो, तीसरा आप एक साइकिल कंपाउंड बना लो।
है ना? और साइकिल में तुम देखना तुम्हारा डबल बॉन्ड से ही काम चल जाएगा। इसमें आपको दूसरे लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखो, जैसे पहले में तुम चेक करो, आपका हो जाएगा।
सर तो फिर ये साइक्लोपेंटेन नहीं हो जाएगा? सर पेंटीन नहीं हो जाएगा?
हो जाएगा तेरा साइक्लोपेंटाई साइक्लोपेंटीन हो जाएगा। क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड है ना। तो ये तेरा, देख फॉर्मूले नाम चेंज होगा। केमिकल फॉर्मूला सेम रहेगा। तो ये हो जाएगा तेरा साइक्लोपेंटीन क्योंकि यहाँ पे क्या डबल बॉन्ड चेक कर देख। इसको एक हाइड्रोजन की ज़रूरत है, इसको भी एक की ज़रूरत है, इसको दो हाइड्रोजन की ज़रूरत है, इसको भी दो हाइड्रोजन की ज़रूरत है, और इसको भी दो हाइड्रोजन की ज़रूरत है। चेक हो आया? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये फॉर्मूला आया देख। तो दो तो ये बना लो, तीसरा ये बना लो। तो पेंटाइन में देखो, अगर तुम स्ट्रेट बनाते हो, साइकिल नहीं लेते हो तो तो आपको ट्रिपल बॉन्ड लगाना पड़ेगा, जैसे पहले दो। लेकिन अगर आप साइकिल बनाते हो तो एक डबल बॉन्ड लगा दो, तुम्हारा काम हो जाएगा। बनाओ इसको, कोई डाउट है इसमें तो आप पूछ सकते हो। ठीक है? अच्छा ये तुम्हें समझ में आ गया हो तो मैं नेक्स्ट Homologous Series पे जाता हूँ। क्लियर हो गया कि कोई डाउट है? जानवी कोई डाउट है, वैदिका कोई डाउट है तो पूछना पड़ेगा। दिव्य, दिव्यांश, लुबेना कोई डाउट है तो पूछो।
No
no sir.
ये आसान टॉपिक है यार, कुछ नहीं है।
sir no sir.
तुम्हें डाउट है तो धानी कोई डाउट है तो पूछो। ए, तुम नहीं पूछोगे तो मेरे को हवा नहीं लगेगी, मैं पहले ही बोल रहा हूँ। तुम पूछोगे तो मैं एक क्वेश्चन और करा दूँगा इसका।
सर ये साइक्लो वाला गलत तो नहीं हो जाएगा एग्जाम में?
नहीं, अपनी बुक में साइकिल है, टेंशन मत ले। गलत क्यों होगा? अपन जो आंसर दे रहे हो वो गलत थोड़ी है। गलत कैसे होगा?
सर इसकी जगह कार्बन नीचे लगा लेंगे तो इजी हो जाएगा ना ज़्यादा।
हाँ जैसे तू मान ले ब्रांच चेन बना दे, जैसे मान ले तू तीन कार्बन तो ऐसे ले ले और ऐसे भेज दे, और मान ले यहाँ ट्रिपल बॉन्ड लगा ले, ठीक है? यहाँ पे भी तू चेक कर, तेरा हो जाएगा काम, क्योंकि नीचे वाले को तो एक ही हाइड्रोजन देना है, इस कार्बन के तो हो गया काम, चारों हो गए, इसको तीन दे दे, एक दो तीन, इसके तीन हो गए, इसको एक ही, और इसके तीन दे दे,
इसको एक इसको भी तीन हो गया सर।
आठ हो रहे हैं क्या? हाँ ऐसे भी कर सकते हैं। देखो डर लग रहा है तो कर ले, बना ये गलत नहीं है, नीचे वाला कैसे गलत है, सही है, ऐसे भी बना सकते हैं ना। इसको ब्रांच चेन बोलते हैं, ये स्ट्रेट चेन है, ये ब्रांच चेन और ये साइकिल चेन।
सर एक बार ब्रांच वाला बना लो सर दोनों।
हाँ चलो वापस, देख। तो तेरा सी फाइव एच एट था तो तो एक काम कर, तीन कार्बन को ऐसे लगा दे। एक कार्बन की ब्रांच बना दे, ऐसे, और एक जगह ट्रिपल बॉन्ड लगा दे यहाँ पे। ठीक है? लगा दिया, पाँचों कार्बन हो गए, अब सबका सबका हाइड्रोजन दे दे, देख। नीचे वाले कार्बन को तो एक ही हाइड्रोजन देना है, चारों बॉन्ड हो गए। ये इस कार्बन को तो ज़रूरत ही नहीं है, चारों बॉन्ड है, इसको तीन हाइड्रोजन देना है। इस कार्बन को एक ही देना है, इसको वापस तीन देना है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ। एक और तरीका हो सकता है, देख। तीन कार्बन ऐसे लिख, एक, दो, तीन, एक यहाँ पे ऊपर दे दे, एक यहाँ पे ऊपर दे दे। पाँच हो गए, और यहाँ पे एक ट्रिपल बॉन्ड लगा दे, और यहाँ पे नहीं लगा सकते, इसके पाँच हो जाएँगे। वो ये ये तो इसमें तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आप कहीं पे भी ट्रिपल बॉन्ड
सर इसमें एन इन वाला बन जाएगा।
इसमें इन बन सकता है नहीं बन सकता। ठीक है, ये तुम्हारा हो गया।
हाँ सर।
ठीक है, अब नेक्स्ट लिखो तुम अपनी कॉपी में, टॉपिक लिखो अल्कोहल। अरे तुम्हारा आजकल म्यूट है, वो अनम्यूट कर देगा। देखो अल्कोहल, देखो इसमें लिखो अपनी कॉपी में, इसका जो नाम है वो होता है ends with ol, O L, has functional group. इसके अंदर जो फंक्शनल ग्रुप होता है वो होता है आपका ओ OH। क्या होता है आपका ओ OH। अब इसको कैसे बनाते हैं ध्यान से देखना। ये एंड किससे होता है? ओल से। Has functional group O H. तो कैसे बनाना है अब तुम ध्यान से सुनना, अब सब सुनना है ना। तो जैसे मान लो मिथेनोल, मिथेनोल, तो मिथेन है, देखो मिथ एन, तो आप एक बार लिखो मिथेन सी एच फोर, और सी एच फोर को बनाओगे कैसे? ऊपर एक एच, इधर एक एच, इधर एक एच, इधर एक एच। आपको क्या करना है, एक एच को गायब करो और उसकी जगह लिख दो ओ एच। तो हाइड्रोजन की जगह क्या आ जाता है? ओ एच। तो इसका फॉर्मूला क्या बना? C H three O H. तो ये किसका फॉर्मूला है? ये फॉर्मूला है आपका मिथेनॉल का। तो आपको क्या करना है, देखो मिथेनॉल है तो पहले मिथेन का फॉर्मूला लिखो, फिर एक हाइड्रोजन हटा के ओ OH लगा दो, ये आपका मिथेनॉल बन गया। ये आपका क्या बन गया? मिथेनॉल बन गया।
सर इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या है?
इसका एमपी का मैं लिखवाता हूँ, एक सेकंड लिखवाता हूँ।
सर एक ही ओ एच रिप्लेस होगा सर दो को नहीं कर सकते।
नहीं नहीं नहीं, दो दो को कर सकता है तो वो तेरा टू ओल हो जाएगा, है ना, वो भी हो सकता है, लेकिन अभी नहीं पढ़ते वो, वो टू ओल हो जाएगा, उसको फिर लिखने का तरीका कुछ और होगा। अभी राइट now अपने सिलेबस में बेसिक कंपाउंड्स है, जैसे अगर मैं पूछूं कि बताओ इथेनॉल का फॉर्मूला क्या होगा, इथेनॉल, तो पहले आप क्या करो, पहले इथेन का फॉर्मूला लिखो। इथेन मतलब याद है alkane, C two H six, check करो।
अच्छा
तो सी टू एच सिक्स में क्या करो, एक हाइड्रोजन गायब करो तो सी टू एच फाइव और उसकी जगह ओ एच लिख दो।
ये आ गया तेरा इथेनॉल।
सर ये एच इससे कंबाइन नहीं हो सकता C two H six O
C two H six O नहीं।
ओ एच तो सर पॉली एटॉमिक आयन सर वो डाई एटॉमिक आयन
क्या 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 बोल रहे हैं?
सर ओ एच तो रेडिकल में आता है ना इसीलिए नहीं होगा ना कंबाइन
नहीं नहीं, वो कंबाइन कर सकते हैं, कई लोग इसको ऐसे लिखते हैं। C two H six O भी लिखते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मेरी आदत ऐसी है, क्योंकि देखते ही पता पड़ जाता है कि अल्कोहल है। है ना, जैसे मान लो मैं तुम्हें पूछूँ, अब तुम लिखो एक क्वेश्चन मान लो मैं तुम्हें पूछूँ write formula of write formula of pentanol तो बोलना नहीं है, तुम लिखो अपनी कॉपी में पेंटेनॉल का फॉर्मूला लिख के बताओ। Write formula pentanol also draw two isomers also draw two isomers और आपको उसके दो आइसोमर भी ड्रॉ करने हैं। ठीक है, आप सुनो। पेंटेनॉल सबसे पहले अपन लिखते हैं पेंटेन का फॉर्मूला पेंटेन पेंटेन मतलब अल्केन है। अल्केन का फॉर्मूला क्या होता है? C N H two N plus two N पाँच है तो सी फाइव एच ट्वेल्व हो जाएगा।
C five H twelve
ठीक है? टू फाइव टेन अब क्या करो? आप एक हाइड्रोजन गायब करो तो एच इलेवन और लिख दो आप O H pentane C N H two N plus two तो एन की जगह पाँच पाँच पुट किया तो फाइव टू टेन ये हो गया सी फाइव एच ट्वेल्व और एक एच गायब करके ओ एच लिख दो तो C five H eleven O H ये है आपका पेंटेनॉल
सर आइसोमर कैसे बनेगा सर?
सर पेंटीनॉल भी हो सकता है।
हाँ हो सकता है भाई, एक बार ये तो देखो। अरे एक तुम अपने आप को दोनों म्यूट रखो, बहुत नॉइज़ आ रहा है इधर, मेरे इधर यार। और इसके आइसोमर कैसे बनाने अब तुम ध्यान से देखो। तो एक बार तो तुम एक काम करो, पाँचों कार्बन को ज्वाइन करो और लास्ट वाले पे OH लगा दो। अब आप ऑक्टेट पूरी करो। तो इस हाइड्रोजन को आप एक काम करो, पहले हाइड्रोजन को आप तीन हाइड्रोजन दे दो, पहले कार्बन को, दूसरे वाले कार्बन को दो हाइड्रोजन दे दो, तीसरे वाले कार्बन को भी दो दे दो, चौथे वाले कार्बन को भी दो दे दो, पांचवे वाले कार्बन के दो कार्बन हो गए, दो और दे दो। देखो कितने हाइड्रोजन हो गए, चेक करो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह तो ये और ओ एच बन गया। और आपको एक और आइसोमर बनाना क्या करो, पहले पाँचों कार्बन लिखो अपनी कॉपी में और बीच वाले पे ओ एच दे दो। आप इस पे भी दे सकते हो और आप इन सब की ऑक्टेट पूरी कर दो। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, हो गया। ये दो आइसोमर आ गए आपके।
सर ये ओ OH की कैसे कंप्लीट हुई octet sir?
O H oxygen को दो चाहिए तो देखो ऑक्सीजन एक ऊपर कार्बन के साथ बना रहा है, नीचे एक हाइड्रोजन के साथ बना रहा है।
Yes sir. Okay okay.
ठीक है? ये हो गया तुम्हारा पेंटेनॉल। अब मान लो, वैसे तो देखो चांस कम है, लेकिन मान लो एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ जाता है राइट फॉर्मूला फॉर तुम बोलो मत यार ना, मैं, मैं तुम्हें बता रहा हूँ एक्चुअली बहुत नॉइज़ आ रहा है, आपको आपने म्यूट कर लो। पेंटीनॉल तो अब क्या करना है, देखो पेंटीन बना दो। तो याद है अल्कीन का फॉर्मूला क्या होता है C N H two N तो ये हो जाएगा सी फाइव एच टेन ठीक है? ऑल लगाना है तो एक हाइड्रोजन गायब करो, उसकी जगह ओ एच लिख दो। बस फॉर्मूला, ये तो आ गया फॉर्मूला। अब डायग्राम कैसे बनाओगे? पाँचों कार्बन ज्वाइन करो, लास्ट वाले पे ओ OH लगा दो, ठीक है? और यहाँ पे कहीं पे भी डबल बॉन्ड लगा दो, जैसे डबल बॉन्ड, ये आ गया पेंटिनॉल। चेक करो, तीन हाइड्रोजन इसको दिए, एक दो तीन चार पाँच छ सात और आठ और नौ, हो गया। कोई डाउट है इसमें तो पूछो कि मैंने पेंटिनॉल कैसे बनाया।
सर एक और बनाना हो तो नीचे ब्रांच में लेके बना सकते हैं ना?
एक और बनाना है तो डबल बॉन्ड को भी इधर शिफ्ट कर सकता है, OH को भी कहीं और शिफ्ट कर सकता है, चलेगा।
सर ओ OH को नीचे ब्रांच में ला के कर सकते हैं ना?
हाँ कर सकते हैं, तो बनाना, तू ट्राई कर, बना के देखा, ट्राई कर, कोई दिक्कत नहीं है, बस स्ट्रक्चर अलग कर देना। जैसे तू एक मान ले एक डबल बॉन्ड यहाँ लगा दे और ये तेरे हो गए, बहुत सारे बनेंगे, तो OH यहाँ लगा दे, है ना, एक बार डबल बॉन्ड यहाँ लगा दे, छह सात आइसोमर बन जाएँगे इसके तो।
सर तो इसके तो बहुत सारे आइसोटोप्स हो जाएँगे। सर आइसोमर्स बहुत सारे हो जाएँगे।
और एक्चुअली जितने फंक्शनल ग्रुप होते हैं ना किसी कंपाउंड में, उतने ज्यादा आइसोमर होते हैं। तो देख इस इसमें अपने दो फंक्शनल ग्रुप है, एक तो डबल बॉन्ड वाला अल्कीन और एक OH वाला। तो अगर मान ले तेरे तीन फंक्शनल ग्रुप आ जाए तो तेरे पास आइसोमर और ज्यादा हो जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा पेंटिनॉल। तो आज अपन ने क्या पढ़ा, देखो अल्केन पढ़ा, अल्काइन, अल्कीन पढ़ा, फिर अल्काइन पढ़ा, फिर अपन ने कौन सा पढ़ा, फिर हमने पढ़ा अल्कोहल, है ना। अब नेक्स्ट लिखो अपनी कॉपी में, आज का लास्ट लिखो, फिर दो बचेंगे वो नेक्स्ट क्लास में करके, और फिर मैं पहले मैग्नेटिज्म के इसके डाउट है और मैं करंट चालू करूँगा। ये करंट मैंने सबसे पहले कराया था तो काफी लोगों को डाउट्स हैं, तो मैं शुरू से ही कराऊँगा उसको। तो अब लिखो लास्ट आज का लिखो अपनी कॉपी में, हेलो कंपाउंड्स। अब हेलोजेंस क्या होते हैं तुम्हें पता है? Halogen group 17, fluorine, chlorine, bromine, iodine.
Yes sir chlorine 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 bromine.
Basically इन चार की बात करते हैं। तो याद रखना हेलो में क्या होता है कि इसमें प्रीफिक्स होता है, प्रीफिक्स कौन सा प्रीफिक्स हो सकता है? फ्लोरो क्लोरो ब्रोमो और आयोडो। अब ये क्या है? तुम बोलोगे क्या लिखवा रखा है आपने यार जैसे मान लो कि मैं तुम्हें बोलूँ कि आप क्लोरोमिथेन का फॉर्मूला लिखो। क्लोरोमिथेन तो इसका कैसे लिखेंगे ध्यान से देखो। पहले आप मिथेन लिखो सी एच फोर क्लोरो है तो आप इसमें से एक हाइड्रोजन गायब कर दो सी एच थ्री और लिख दो सी एल तो ये आ गया आपका क्लोरोमिथेन। जैसे अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि तुम मुझे ब्रोमो पेंटेन का फॉर्मूला लिख के बताओ ब्रोमोपेंटेन तो पहले पेंटेन लिखो, पेंटेन क्या होगा? सी फाइव एच ट्वेल्व फिर ब्रोमो है तो एक हाइड्रोजन गायब करो C five H eleven B R ये आ गया। ठीक है? तो लिखो अपनी कॉपी में हेलो कंपाउंड्स तो इसमें क्या होते हैं? हेलोजन्स होते हैं, चार। Fluorine, chlorine, bromine, iodine. Fluorine के लिए fluoro F L U R O chloro, bromo, iodo. इसमें प्रीफिक्स है, इसमें पहले लिखा जाता है, जैसे बाद में ओल बाद में था, इसमें पहले लिखा जाता है। तो लिखते कैसे? एक हाइड्रोजन गायब कर दो और उसकी जगह जो लिखा हुआ है फ्लोरो, क्लोरो, ब्रोमो, वो सब्सटीट्यूट कर दो, तो आपका फॉर्मूला बन जाएगा। ठीक है, जैसे मान लो अब एक क्वेश्चन तुम्हें करना है, इसको लिख लो अपनी कॉपी में।
सर ये वापस एक्सप्लेन कर दो ना नहीं समझ में आया।
हाँ वापस कर देता हूँ, एक सेकंड, जो लिख रहे हैं उनको लिखने दे, वापस कर देता हूँ मैं। देखो एक बार वापस एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ये है तुम्हारे हेलो कंपाउंड्स, मतलब वो कंपाउंड जिसमें आपका हेलोजन्स होते हैं। हेलोजन मतलब कौन सा? Group 17, fluorine, chlorine, bromine, iodine. तो अगर फ्लोरीन है तो आप लिखोगे फ्लोरो, क्लोरीन है तो आप लिखोगे क्लोरो, ब्रोमीन है तो आप लिखोगे ब्रोमो, आयोडीन है तो आप लिखोगे आयोडो, आईओडीओ। जैसे अगर मान लो मैं तुझे पूछूँ कि इसका फॉर्मूला लिखो आप, ब्रोमो इथेन, ब्रोमो इथेन, तो ब्रोमो इथेन का कैसे देख, इथेन क्या होता है? मिथेन के बाद आता है इथेन, तो इथेन में तेरा हो जाएगा सी टू एच सिक्स, ये तो इथेन है पर ब्रोमो इथेन है, तो तू क्या कर, एक हाइड्रोजन गायब कर दे, एच फाइव, उसकी जगह लिख दे ब्रोमीन। जैसे मान ले मैं बोलूं कि आप लिखो आयोडो प्रोपेन का फॉर्मूला, आयोडो प्रोपेन, तो पहले आप प्रोपेन लिखो सी थ्री एच एट, ठीक है, प्रोपेन क्या होगा C N H two N plus two, पर आयोडो है तो एक एच गायब कर, तो C three H seven I, ये आ गया आयोडो प्रोपेन।
सर एक बार क्लोरोमीथेन का बता दो ना सर.
क्लोरोमीथेन क्लोरोमीथेन तो मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है? सी एच फोर अब इसमें से एक हाइड्रोजन गायब कर C H three C L
Okay sir thank you.
अच्छा अब एक क्वेश्चन तुम, एक तुम करके बताओ। इसका लिख के बताओ। ब्रोमो प्रोपीन ब्रोमोप्रोपीन तो पहले प्रोपीन का लिखो। तो मिथेन, इथेन, प्रोपेन। प्रोपीन में मतलब n equal to three है और प्रोपीन मतलब ये अल्कीन है। अल्कीन मतलब C N H two N तो सी थ्री एच सिक्स पर ब्रोमो है तो एक हाइड्रोजन गायब कर दो। सो सी थ्री एच फाइव उसकी जगह लिख दो ब्रोमीन। तो ये आ गया C three H five B R ठीक है तो इस तरीके से ये आपके हेलोजन वाले कंपाउंड्स है। तो अपन आज आज अपन ने कितने पढ़े देखो, हेलो कंपाउंड्स पढ़े। अब आप कोई भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। जैसे मैं तुम्हें बोलूँ कि मुझे आयोडोपेंटाइन का फॉर्मूला बताओ। आयोडोपेंटाइन, एक चीज़ याद रखना, आप ऐसे लिखना, आयोडोपेंटाइन, वो पी को बड़ा मत लिखना, आयोडोपेंटाइन का लिखो। तो पहले आप पेंटाइन का लिखो, तो पेंटाइन मतलब n equal to five और अल्काइन का होता क्या है? C N H two N minus two तो सी फाइव और फाइव टू टेन ये आ जाएगा एच एट उसके बाद आयोडो है तो आप क्या करो, एक एच गायब कर दो और उसकी जगह आई लगा दो। ठीक है? तो अब तुम्हारा काम क्या है देखो, एक तो हेलो कंपाउंड्स हो गया और एक अल्केन, अल्कीन, अल्काइन हो गया, एक आपका अल्कोहल हो गया। नेक्स्ट क्लास में तुम्हारे तीन बचेंगे, एल्डिहाइड, कीटोन और एसिड एसिड वो तीन करेंगे हम लोग और बेसिक नॉमेनक्लेचर तुम्हें समझ में आना चाहिए कि प्रोपेन, प्रोपीन में क्या अंतर है, प्रोपीन, प्रोपाइन में क्या अंतर है, ब्रोमो प्रोपेन क्या होता है, ब्रोमो प्रोपाइन क्या होता है है ना, ये सब तुम्हें पता होना चाहिए बेसिक्स, Homologous Series का बेसिक। इसको Homologous Series क्यों बोलते हैं? क्योंकि हर दो कंसेक्यूटिव कंपाउंड में सी एच टू का डिफरेंस है। अपन नेक्स्ट जो तीनों पढ़ेंगे ना, उसमें भी सेम चीज़ फॉलो होती है, इसलिए इसको बोलते हैं Homologous Series. ठीक है, तो अब तुम्हारा काम क्या है देखो, अब तुम्हारा काम यह है, आज जो मैंने पढ़ा है उसको लिख लेना। नेक्स्ट क्लास में तीन है और इसके जो मैग्नेटिज्म के डाउट है दिव्य के, पहले वो सॉल्व करूँगा, फिर मैं करंट पे आऊँगा। ठीक है, और तुम्हारे कोई टॉपिक छूटे हुए हो, कोई लेसन छूटा हुआ हो तो आप मुझे बता देना, अपने पास दो ढाई महीने हैं, मैं तुम्हें आराम से रिविजन करा दूँगा। ठीक है, और कुछ पूछना है तो पूछो।
Thank you sir.
Okay.
Thank you sir.